यहाँ पे मैं कह सकता हूँ कि ये अब तक का one of the best ROM होने वाला है हमारे poco के F6 डिवाइस के लिए, जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे पसंद आने वाला है। मैं यहाँ पे इस रोम की सिंगल सिंगल डिटेल शेयर करने वाला हूँ, क्योंकि यहाँ पे वो हर एक चीज़ दिया गया है जो कि बहुत सारे लोगों की नीड होती है। बट कहते हैं ना कि चांद में भी दाग होता है, तो क्या इसके अंदर कुछ इशूज वगैरह है या नहीं, वो इस वीडियो में आपको पता चलने वाला है। और साथ ही साथ इसे इंस्टॉल कैसे करना है मैं एंड में आपको बता दूंगा। प्लस में ये रोम आपको अब तक का सबसे वन ऑफ द बेस्ट देखने को मिलने वाला है। बस वीडियो को शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है यार, प्लीज़ लाइक कर दिया करो और शेयर भी, क्योंकि आजकल मैं देख रहा हूँ कि आपके व्यूज कस्टम रोम पे कम आ रहे हैं। अगर ऐसा ही रहा तो मुझे कस्टम रोम को लीव करना पड़ेगा, तो प्लीज़ कीप सपोर्टिंग ताकि मैं कंटिन्यू हर एक अपडेट का वीडियो आपको दे सकूँ। अगर मुझे व्यूज ही नहीं मिलेंगे, लाइक ही नहीं मिलेंगे, तो फिर क्या ही फ़ायदा रहेगा कस्टम रोम को कंटिन्यू करने का। मैं कोई और टॉपिक भी ढूंढ लूँगा, तो प्लीज़ ट्राई करना लाइक और शेयर करने की। यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैं यहाँ पे काफ़ी बेहतरीन सा एक एओडी यूज कर रहा हूँ, जो कि मैं नाम दिखा दूँ, अगर फाइंड कर पाओगे तो अच्छी बात है, अगर पसंद आता है तो। साथ साथ यहाँ पे मैंने एआई का यूज करते हुए आप देख सकते हो इस सुपरमैन के वॉलपेपर को लाइव में कन्वर्ट किया है, जो कि अब तक का मैं कहूँ काफ़ी बेहतरीन यहाँ पे एआई ने काम किया है। और ये वॉलपेपर आपको मेरे टेलीग्राम के चैनल पर मिल जाएगा, वॉलपेपर चैनल के ऊपर। यहाँ पे आप देख सकते हो इस HyperOS का जो नाम आपको देखने को मिलता है 2.0.106.mod। तो ये इसी का एक मोड वर्जन है, जिसे आप डेडपुल एडिशन भी कह सकते हो, क्योंकि हर जगह आपको डेडपुल लिखा हुआ मिल जाता है। यहाँ पे हम आते हैं जहाँ पे डिटेल एंड इन्फो है, तो आपको देखने को मिल जाता है 4 मंथ का सिक्योरिटी पैच लेटेस्ट वाला। यहाँ पे ये चाइना बेस है, बाकी यहाँ पे कर्नल वगैरह है, और साथ साथ आप चाहो तो इसे रूट कर सकते हो, नॉन रूट भी यूज कर सकते हो, मर्जी आपकी है। यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स मिलते हैं, बट हर बार की तरह हम पहले मेन चीज़ों के ऊपर फोकस करेंगे जो कि लोकल चीज़ें हैं। जैसे कि यहाँ पे आपको एडिशनल सेटिंग के अंदर मल्टी लैंग्वेज सपोर्ट आपको मिल जाता है, तो आप अपने नेटिव लैंग्वेज में इसे यूज कर सकते हो। ये अच्छी बात है कि मल्टी दिया गया है चाइना के ऊपर होते हुए भी। गेम टर्बो का एक नया सा ऑप्शन देखने को मिलता है, जो कि नॉर्मली सिक्योरिटी के अंदर रहता है, बट यहाँ पे दिया गया है। फ्लोटिंग विंडो है, मेमोरी एक्सटेंशन है, यहाँ पे एक्टिव विजुअल प्रोटेक्शन वगैरह है, अकाउंटिंग मल्टीपल वगैरह का ऑप्शन आपको मिल जाता है, जो कि सेम चीज़ें हैं। यहाँ पे Xiaomi account, device health, AI service और बैटरी के अंदर यहाँ पे भाई इस बार ऐड नहीं किया गया है स्क्रीन ऑन टाइमिंग, जो कि आप इग्नोर कर सकते हो क्योंकि ऑफिशियली xiaomi ने इसे इग्नोर कर ही दिया है। फेस अनलॉक फिंगरप्रिंट आपके प्रॉपर काम करते हैं, जो कि अच्छी बात है। और यहाँ पे आप देखो फिंगरप्रिंट का जो आइकन है वो मैंने डिफरेंट सेट कर रखा है, तो यहाँ पे ऑप्शन मिलते हैं और ये आपके प्रॉपर वर्किंग रहता है। साउंड का प्रोफाइल में कुछ भी नया नहीं है। डार्क मोड के अंदर जो इंडिविजुअल ऐप की लिस्ट आती है ना ग्लो वाले रोम के अंदर, वो चाइना में ऐड नहीं किया है ऑफिशियली, जिसकी वजह से यहाँ पे भी ये चीज़ मिसिंग मिलता है। बाकी ऑटो ब्राइटनेस प्रॉपर काम करता है, सनलाइट मोड वगैरह है। यहाँ पे आपको देखने को ऑप्शन मिल जाता है 160, 90 और 120। गेमिंग के टाइम पे आप 1 रख सकते हो और नॉर्मली आप 120 या 90 जो भी आपको यूज करना है कर सकते हो। अनदर यहाँ पे आता है होम स्क्रीन, जहाँ पे थोड़े बहुत मॉडिफिकेशन है, ज़्यादा कुछ नहीं है। जैसे कि यहाँ पे आपको वही लेफ्ट एंड राइट का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पर जेस्चर्स का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पे रो एंड कॉलम थोड़ा एक्स्ट्रा दिया गया है जो कि फाइव इंटू नाइन का है।
बाकी यहाँ पे सर्च वाला प्रोवाइडर वगैरह है और बाकी वही सारे बेसिक से ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो रोम हमारा स्मूथ रहे, परफेक्टली काम करे, इसलिए लॉन्चर के अंदर ज़्यादा कुछ छेड़छाड़ नहीं किया गया और ये चीज़ आपको इस रोम को यूज़ करते समय फील भी होगा क्योंकि स्मूथनेस काफ़ी बेहतरीन है। नोटिफिकेशन के अंदर आपको यहाँ पे फाइव तक ऑप्शन मिल जाते हैं। बाकी यहाँ पे वही सारे कॉमन से ऑप्शन आपको मिल जाते हैं जो कि आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। अनदर यहाँ पे लॉक स्क्रीन बिल्कुल ही सिंपल सा रहता है, जहाँ पे कुछ नया नहीं है। वॉलपेपर पर्सनलाइजेशन के अंदर आपका डायनेमिक काफ़ी अच्छे तरीके से काम करता है। यहाँ पे मैंने कुछ वॉलपेपर एनिमेट भी किए हैं जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। ये मैं कहूँगा कि अब तक का one of the best AI का यहाँ पे क्रिएट किया हुआ वॉलपेपर है जो कि मुझे पसंद आया। बाकी भी क्रिएट किया है अच्छे तरीके से और ये काम भी करता है। बस जो भी चाहिए अच्छा वॉलपेपर लो और यहाँ पे एनिमेट कर लो, जो कि काफ़ी सही तरीके से काम करता है। और यहाँ पे देखो इसमें वाटर के अंदर भी इफेक्ट दिखाई दे रहा है, तो काफ़ी डिटेलिंग के साथ यहाँ पे काम किया जाता है जो कि डायनेमिक वाला फीचर है। और ये भाई मुझे रियल में पसंद है, मुझे प्यार हो गया इस फीचर से। बाकी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है इसका खुद का कस्टमाइजेशन, जहाँ पे प्योर सी एन प्रोजेक्ट लिखा हुआ मिलता है। जो भी वॉलपेपर यूज करोगे उसका प्रीव्यू यहाँ पे नजर आएगा। स्टेटस बार के अंदर यहाँ पे colour notification, disable privacy, extended power menu और हाइड स्मॉल एच डी आइकन के ऑप्शन आपको मिलते हैं। अनदर नोटिफिकेशन के अंदर यहाँ पे allow notification, disable early notification group वगैरह का ऑप्शन आपको मिलता है। एक्सपेंड का ऑप्शन आपको मिल जाता है। डिस्प्ले के अंदर यहाँ पे फोर्सफुली एफपीएस को इनेबल करने का option, ignore window secure flag का ऑप्शन है, don't kill app when remove from recent का ऑप्शन है। यहाँ पे आप चाहो तो डिवाइस का नेम बदल सकते हो जो कि पहले से डाला हुआ है डेडपुल एडिशन। यहाँ पे आपको है जो और भी स्विच करने के टेबल ऑप्शन मिलते हैं। जेस्चर्स के अंदर वही सिस्टम डिफॉल्ट वाले फीचर्स आपको मिलते हैं, जो कि ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे ऑलरेडी पता ही हैं। असूफ के अंदर आपको देखने को मिल जाता है पिक्सल का, एफपीएस का, फोटोज का, नेटफ्लिक्स का और स्नैपचैट वगैरह का। और ये सारे काम करते हैं तो इसे आप ऑन कर लेना, पहले से ऑफ रहेगा तो जैसे ऑन करोगे आपको जो चेंज नज़र आने लग जाएगा, क्योंकि नॉर्मली आप गेमिंग सेटिंग देखोगे तो नॉर्मल देखने को मिलता है, बट ऑन करते ही एक्स्ट्रा सेटिंग अनलॉक हो जाता है। हाइड कर सकते हो मी अकाउंट को और यहाँ पे एप्लीकेशन को डाउनग्रेड करने का भी एक ऑप्शन आपको मिलता है। बाकी यहाँ पे आइकन कस्टमाइजेशन है, जहाँ पे वाईफाई सिग्नल वगैरह चेंज कर सकते हो, बैटरी का आइकन चेंज कर सकते हो, वाईफाई वगैरह, और यहाँ पे फिंगरप्रिंट के एनिमेशंस वगैरह के जो इफेक्ट्स हैं वो भी आप यहाँ पे बदल सकते हो। और ये हमारा काम करता है और इन्हें मैंने यूज भी कर रखा है। और फाइनल आप चाहो तो ये बटन अप्लाई कर लेना ताकि जो भी सेटिंग आपके अप्लाई नहीं हुए हैं वो आपको दिखने लग जाए। बाकी इनका चैनल सपोर्ट ग्रुप वगैरह आपको देखने को मिलता है। तो ये थे इसके कस्टमाइजेशन। बाकी अदर चीज़ों की बात करें तो यहाँ पे बाकी काफ़ी चीज़ें सही देखने को मिलती है, स्मूथनेस आपको काफ़ी सही देखने को मिल जाता है, जिसमें कोई भी दिक्कत आपको जो नहीं आने वाला। विजेट्स आपको फ्री मिलता है, सुपर आइकन वगैरह भी आपको फ्री मिलता है जो कि मैं यूज कर रखा हूँ। तो पेज चीज़ें अनलॉक है। यहाँ पे देख पा रहे हो मैं डिफरेंट आइकन पैक यूज कर रहा हूँ, तो मैं आपको दिखाता हूँ कौन सा मैं यहाँ पे थीम अप्लाई कर रखा हूँ। आप चाहो तो सेम थीम का आइकन पैक यहाँ पे यूज कर सकते हो। तो ये रहा, नाम तो भाई इंग्लिश में ही दिखाता है तो थोड़ा सा लोचा रहेगा, लेकिन हमारे ये जो ऑथर है जिन्होंने ये थीम बनाया है इनको सर्च करके आप ये थीम निकाल सकते हो, जो कि मुझे ये पसंद आया है पर्सनली। वहीं पे एओडी की बात करें तो एओडी हमारा ये वाला है, जो कि इनका ऑथर का नेम ये है, पूरा का पूरा चाइना में है, तो इसे फाइंड करना थोड़ा सा दिक्कत की बात हो सकती है, जो कि मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ। अब रही बात यहाँ पे टेस्टिंग रिजल्ट की क्या कुछ कैसे हमें देखने को मिलता है, तो वो चीज़ मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ कि कैसा परफॉर्मेंस का ऑप्शन दिखाई देता है। और हाँ, स्पेशली कैमरा, कैमरा यहाँ पे लेटेस्ट वाला यूज़ किया गया है, जो कि कैमरा 6.1 है, जो कि हमारा लाइका का कैमरा था लेटेस्ट वाला, जिसमें आपको न्यू यूआई देखने को मिलता है, कई सारे आपको फीचर्स अनलॉक मिल जाते हैं और काफ़ी कुछ चीज़ें यहाँ पे दी गई है। तो लेटेस्ट कैमरा प्रॉपर काम करता है। और अगर आप इसके सेटिंग में आते हो तो फोटो का टैब का सेटिंग अलग है, वीडियो का अलग है, जनरल का अलग है, एडिशनल का अलग है। वीडियो के अंदर आपको जो H D R ten, Dolby vision, master camera और बाकी ऑटो फ्रेमिंग वगैरह देखने को मिलते हैं। तो कई सारे एक्स्ट्रा ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाते हैं इस कैमरे के अंदर, जो कि आपको पसंद आने वाला है और क्वालिटी वगैरह भी काफ़ी सही आपको देखने को मिलता है। तो कैमरा मुझे रियली में पसंद आया है। वहीं पे बात करते हैं बाकी अदर टेस्ट रिजल्ट की, तो सिस्टम डिफॉल्ट आप देख सकते हो इतने ही आपको सिस्टम के एप्लीकेशन देखने को मिलेंगे, बाकी आप अपने नीड के हिसाब से जो डाल सकते हो। अनदर यहाँ पे चार्जिंग मैंने किया तो चार्जिंग स्पीड काफ़ी सही है। टॉप मोड ऑन करने के बाद नाइन मिनट में ट्वेंटी सेवन परसेंट चार्ज होता है, जो कि मुझे काफ़ी पसंद आया। इसके बाद अनटू स्कोर, जो कि अब तक का one of the best score है, क्योंकि इतना स्कोर मैंने शायद ही किसी रोम में शो किया है, जो कि यहाँ पे देखने को मिलता है। तो ये तो भाई लाजवाब है। अनदर यहाँ पे सीपीयू टोटल की बात करें तो सीपीयू टोटल आप देख सकते हो मैक्स अब तक का सबसे हाईएस्ट गया है चार लाख पैंतालीस हज़ार और मिनिमम यहाँ पे तीन लाख बानवे हज़ार नाइन्टी का परसेंटेज है और ये सुपर मैं कहूँगा कि यहाँ पे दिखाई देता है। गीक बेंच यहाँ पे भी काफ़ी ऑसम है, टॉप नॉच का रिजल्ट आपको शो कर देता है, तो इसमें भी कोई शिकायत नहीं आती। तो आप देख सकते हो गेमिंग नॉर्मली जब आपको देखते हो तो एक्सट्रीम देखने को मिलता है, लेकिन जैसे असूस के सेटिंग ऑन कर देते हो तो एक्सट्रीम प्लस और अल्ट्रा एक्सट्रीम आपका अनलॉक हो जाता है और ये काम करता है, इसलिए मैंने कहा कि सेटिंग को ऑन कर लेना, अदरवाइज सब कुछ नॉर्मल रहेगा। फोटो स्टोरेज आपको यहाँ पे अनलॉक मिलता है, जो कि अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं आती। यहाँ पे आप देख सकते हो कि प्ले स्टोर आपका यहाँ पे सर्टिफाइड रहता है, यानी बैंकिंग ऐप यूज कर पाओगे और ये तीनों आपको पास मिलता है, जबकि नॉर्मली जो दो ही पास मिलते हैं बेसिक और डिवाइस का, जबकि यहाँ पे स्ट्रॉन्ग वाला भी पास किया गया है, तो यहाँ पे आपको कोई भी इशू नहीं आने वाला है। वहीं पे बात करें बैटरी ड्रॉप की तो 54 के बाद मॉर्निंग में आता है 52, यानी 2% का बैटरी ड्रॉप हुआ है, जो कि नाइन थर्टी थ्री मिनट में है। और ये भी मैं कहूँ अब तक का काफ़ी सही है, क्योंकि नॉर्मल डिवाइसेज में थ्री परसेंट तो चला ही जाता है रोम के साथ, जबकि यहाँ पे टू परसेंट है, तो ये भी काफ़ी अच्छा खासा आपको देखने को मिलता है। वहीं पे आप यहाँ पे देख पाए कि स्क्रीनशॉट के ऊपर अपने डिवाइस का फ्रेम ऐड करने का बेनिफिट आपको यहाँ पे मिल जाता है, जो कि अच्छी बात है। और कैमरा वगैरह तो हमारा काम कर रहा है, जिसमें मुझे कोई भी शिकायत नहीं है, तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। वीडियो कॉल के दौरान जो वीडियो टूल बॉक्स यहाँ पे निकल के आता है उसमें एक फ्लैश लाइट का ऑप्शन मिल जाता है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। और साथ ही साथ यहाँ पे आपको ट्रांसलेट करने के फीचर्स भी मिलते हैं, जो कि वर्किंग है। बट ये जो लाइटनिंग है ना एज वाला, ये थोड़ा काम आ सकता है अगर आप नाइट में डार्क मोड में जाके वीडियो कॉल वगैरह करते हो तो, डार्क मोड नहीं डार्क इन्वायरमेंट में <laughs> ठीक है, तो ये चीज़ यहाँ पे सही देखने को मिल जाता है। बाकी सारे बेसिक फीचर्स सही है। और व्हाट्सएप वगैरह जैसे कि कुछ लोग इशू कहते हैं कि भाई काम नहीं कर रहा है, बट यहाँ पे मैंने चेक किया है ये वर्किंग रहता है, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आती व्हाट्सएप वगैरह से रिलेटेड। और बाकी सारी चीज़ें भी यहाँ पे प्रॉपर काम करती है। रही बात यहाँ पे पावर मेनू का, तो वो एडवांस दिया गया है, तो यहाँ पे सारे ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। और रही बात इसे डालना कैसे है, तो चलिए वो मैं आपको दिखा देता हूँ, गाइड दे देता हूँ। और अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो यार लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो Subscribe कर देना, क्योंकि भाई कस्टमर होम पे व्यूज नहीं आ रहे हैं आजकल, बहुत कम है। तो भाई मुझे सोचना पड़ जाएगा। जब मैं इतना मेहनत करूंगा आपके लिए, ये सारी चीज़ें डे बाई डे लेकर आ रहा हूँ, कोई भी रोम मिस नहीं करने दे रहा, फिर भी आप लोग सपोर्ट नहीं दिखाते, शेयर नहीं करते हो तो निराशा होती है। तो प्लीज़ कर दिया करो, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। तो उसके लिए फिर से आपको अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करना है, power button and volume down को लॉन्ग प्रेस एंड होल्ड करना है, जिससे आपका फ़ोन फास्टबूट लोगो शो करेगा। अब पीसी पे आना है, जो भी आपका हाइब्रिड रोम है उसे आपको अनजिप कर लेना है। अनजिप करने के बाद उसमें मे भी कई बार आपको इंस्टॉलर फाइल एक देखने को मिलेगा, कई बार चार पाँच देखने को मिलेगा। तो अपने हिसाब से इंस्टॉलर फाइल को पिक कर लेना और पिक करने के बाद जैसे ही आप इंस्टॉलर को रन करते हो तो कोई सिंपल रोम रहता है तो वो ईजिली फ्लैश होने लग जाता है, कोई दिक्कत नहीं करता। लेकिन कोई भी ऐसा एडवांस रोम रहता है तो उसमें आपको पूछता है कि आपको रोम को डिवाइस को रूट करना है या नहीं। तो उसके अनुसार ऑप्शन आते हैं, जैसे कि यहाँ पे है वन और टू, तो आप अपने नीड के हिसाब से पिक कर सकते हो। अगर आपको रूट करना है तो वन क्लिक करके इंटर कर दो, अगर आपको नहीं करना है तो टू क्लिक करके इंटर कर दो। जैसे कि मैंने वन किया, तब यहाँ पे पूछ रहा है कि आपको क्या से रूट करना है, मैजिक्स या के एस यू नेक्स्ट या फिर के एस यू। तो ए बी सी का ऑप्शन है, अपने हिसाब से आप पिक कर सकते हो। मैं यहाँ पे एग्जांपल के रूप में कोई एक ऑप्शन सेलेक्ट कर लेता हूँ और जैसे ही नेक्स्ट करूँगा उसके बाद आप देखोगे फ्लैश होने लग गया और फिर से पूछ रहा है कि आपको स्टॉक कर्नल डालना है या फिर कस्टम डालना है। तो आप अपने नीड के हिसाब से फिर से यहाँ पे डी और ई में से कोई भी सिलेक्ट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे एक सेलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे कि ई। अब यहाँ पे कस्टम में दो है, एक आई एस है, एक आर के है। तो उसके अनुसार आप एफ जी जो भी चाहो, मैं यहाँ पे एग्जाम्पल में क्लिक कर देता हूँ। जैसे क्लिक करूंगा अब यहाँ पे कोई भी ऑप्शन नहीं है, अब ये फ्लैश करना चालू कर देगा। तो ये जो फ्लैश चालू हो रहा है ना, ये नॉर्मल रोम में ऐसे ही फ्लैश होने लग जाता है विदाउट कुछ पूछे हुए। तो जब तक ये फ्लैश होता है आपको वेट करना है, बैठ जाना है। उसका लास्ट में मैं भी आपसे पूछेगा कि इंटरनल फॉर्मेट करना है या नहीं, तो यस कर देना और इंटर कर देना, क्योंकि ये कंपलसरी होता है। जैसे आपका इंटरनल फॉर्मेट होगा आपका कमांड विंडो क्लोज हो जाएगा, फ़ोन ऑफ होके ऑन होगा और कुछ ही मिनट में आपको बूट एनिमेशन लोगो वगैरह देखने को मिलेगा और आप सेटअप करके यूज कर पाओगे। बिल्कुल ही सिंपल सा तरीका है, बस फॉलो करते जाना है। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, सब कुछ समझ में आ गया होगा। तो प्लीज़ लाइक Subscribe और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।